Hello everyone, welcome to my YouTube channel Minakshi Maths Classes. आज इस वीडियो में हम करेंगे क्लास सेवेंथ, ये जो डीएवी की बुक है क्लास सेवेंथ की, उसमें चैप्टर नंबर थर्टीन है Symmetry. हम इसकी सभी वर्कशीट्स कर चुके हैं। अब इस वीडियो में हम करेंगे Value Based Question. Question देखो क्या है। Neha went to the market with her mother. Neha अपनी मदर के साथ मार्केट में गई है। There was a lot of traffic on the road. तो जो रोड पर वो जब जा रहे थे तो उनको बहुत ट्रैफिक मिला है। Neha saw a few traffic signs on the road side. तो नेहा ने रोड के साइड्स पर उसने देखा कि कुछ ट्रैफिक सिंबल्स बने हुए हैं, उन्हीं में से कुछ सिंबल्स आपको यहाँ पर दिए हुए हैं। तो ये छः सिंबल्स हैं, सिक्स सिंबल्स दिए हुए हैं। उसके बाद आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, which of these sign have line of symmetry. इनमें से किस में लाइन ऑफ Symmetry है। Write the name of line of symmetry for each. ठीक है, और उनमें से हर एक के लिए आपको लाइन ऑफ Symmetry बता, बतानी भी है, राइट भी करनी है। Find out the meaning of each of these signs, why is it important to obey traffic rules. तो पहले यहाँ पर देखो, which of these signs have line of symmetry. इनमें से पहले तो आपको देखना कि किस में आपकी लाइन ऑफ Symmetry बनेगी। Write the number of lines of symmetry for each, और उसके बाद आपको देखना है कि कितनी कितनी लाइन ऑफ Symmetry यहाँ पर बन रही हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर देख लेते हैं। मैं आपको यहाँ पर लाइन ऑफ Symmetry ड्रॉ करने के लिए देखो मैं आपको ना यहाँ पर मिरर दिखाऊंगी, क्योंकि हमने इससे पहले भी मिरर का ही यूज़ किया था और उससे हमें ईजिली पता चल जाता है कि लाइन ऑफ Symmetry है या नहीं। ठीक है, तो यहाँ पर देखो इसमें आप क्या आप इस पूरी फिगर को ऐसे दो पीसेस में बांट सकते हो कि दोनों एक जैसे हों। तो यहाँ पर देखो पहली बात तो ये आपका आपसे जो सेकंड क्वेश्चन है उसमें आपसे पूछा गया find out the meaning of each of the signs. तो मैं, मैंने इनके नीचे लिख भी दिया है, और ये देखें ये सब मैंने आपको नेट पे से सर्च करके ही लिखा है। अगर आपको लगे कि यहाँ पर किसी का मैंने आ, कुछ और बन रहा है तो आप मुझे बता देना कि किसी सिंबल का अगर आपको लग रहा है कि नहीं मैम ये नहीं होना चाहिए, कुछ और, कुछ है और है इसका मीनिंग, तो आप मुझे यहाँ पर कमेंट में ज़रूर लिख देना। वैसे मैंने काफ़ी सर्च करने के बाद यहाँ लिखा है। यहाँ देखो हॉर्न बना हुआ है और उसको कट किया है, तो इसका मतलब क्या है कि किसी चीज़ को कट कर देना मतलब मना किया है, तो हॉर्न का यूज़ नहीं करना। तो ये किसका सिंबल है, नो यूज़ ऑफ हॉर्न। तो अभी आप यहाँ से देखो, हम इसमें देखेंगे कि लाइन ऑफ Symmetry है या नहीं है। तो हम, <coughs> हम अपना मिरर को प्लेस करेंगे और फिर देखेंगे कि यहाँ पर आपका <coughs> बन रहा है या नहीं। ठीक है, तो मैं अगर यहाँ पर मिरर प्लेस करूँ, देखो अगर मैं यहाँ पर इस तरीके से प्लेस करती हूँ मिरर को, ठीक है, तो देखो क्या वो हॉर्न कंप्लीट हो रहा है, नहीं हो रहा है, तो कुछ और ही बन गया, तो मतलब यहाँ से लाइन ऑफ Symmetry नहीं है। ठीक है, अगर हम इस तरीके से यहाँ पर ऐसे प्लेस करें तो आप देखो यहाँ पर भी कुछ और ही बन जाता, मतलब हॉर्न बनता नहीं है, कुछ और आ जाता है, तो यहाँ पर लाइन ऑफ Symmetry इसमें नहीं है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे इसमें लाइन ऑफ Symmetry नहीं है, no line of symmetry, no line of symmetry.
ठीक है, सेकंड है आपका एक ट्रायंगल के अंदर ऐसे क्रॉस किया हो, यहाँ ये शो करता है अनकंट्रोल्ड क्रॉस रोड। ठीक है, किसको शो करता है? अनकंट्रोल्ड क्रॉस रोड। तो यहाँ पर <clears throat> इसमें हम देखेंगे कि यहाँ पर आपका लाइन ऑफ Symmetry आएगी या नहीं। अगर देखो मैं इस तरीके से रखती हूँ तो देखो जैसा आपका सिंबल पहले से है, अगर मैं बीच में यहाँ पर अपना ये मिरर प्लेस करती हूँ तो भी वो वैसा ही वैसे का वैसा बना रहता है जैसा हमारे पास ओरिजिनली है। तो मतलब इसकी यहाँ से एक लाइन ऑफ, अगर जहाँ पर मिरर प्लेस करने पर वैसी की वैसी फिगर बने जैसी ओरिजिनली थी तो वो आपकी लाइन ऑफ Symmetry होती है। तो यहाँ से हमें वन लाइन ऑफ Symmetry मिल जाएगी। यहाँ से इस तरीके से मैं यहाँ पर स्केल की हेल्प से यहाँ पर ड्रॉ कर देती हूँ, तो ये हमारी वन लाइन ऑफ Symmetry आएगी। अगर आप इसमें देखो, अगर आप कहीं और से इसको करते हो, अगर आप ऐसे करते हो, ठीक है, अगर आप ऐसे प्लेस करते हो, मतलब यहाँ तो मैंने ये ऊपर वाले वर्टेक्स पे से ऐसे बीच में लेके आई थी, अगर मैं इस वर्टेक्स पे से ऐसे प्लेस करती हूँ तो यहाँ पर इसकी जो शेप है वो सेम वही नहीं रहती, कुछ और बन जाता है। ठीक है, तो ऐसे यहाँ पर अगर इस वर्टेक्स में से प्लेस करती हूँ तो भी आपका वो सेम नहीं बनता है, आपका सिंबल चेंज हो जाता है। तो कहाँ से आएगा, अगर क्रॉस बनाना है तो आपको यहाँ इस तरीके से प्लेस करो तो यहाँ से वन लाइन ऑफ Symmetry आएगी। नेक्स्ट है हमारे पास एक आपको ब्लैंक ट्रायंगल दी गई हो, ठीक है, तो ये आपका गिव वे का सिंबल होता है। वैसे मोस्ट ऑफ टाइम जहाँ पर मैंने नेट में सर्च किया था उल्टा ट्रायंगल बना हुआ था, तो शायद इसका भी वही है। तो ये गिव वे मतलब रास्ता दें, इसका सिंबल है। तो अब हम इसमें देखते हैं कि यहाँ पर हमारी लाइंस ऑफ Symmetry आएंगी या नहीं। तो अब मैं देखो पहले ऊपर वाले वर्टेक्स पे से ऐसे प्लेस करती हूँ तो देखो वही, आ, मैं थोड़ा आपको इधर करके दिखा देती हूँ, एक मिनट वेट करें। ठीक है, अगर हम इसको ऐसे प्लेस करते हैं तो आप देखो यहाँ पर जैसी ट्रायंगल अब है, अगर मैं यहाँ मिरर ऐसे प्लेस करती हूँ इस तरीके से तो आप देखो वही की वही ट्रायंगल सेम वही बनी रहती है। देखो इस तरीके से वही की वही ट्रायंगल बनती है। तो एक तो यहाँ से आएगी ऐसे जैसे जहाँ मैंने मिरर प्लेस किया ऐसे वर्टिकली, ठीक है। अभी इस कॉर्नर पे यहाँ से इस तरीके से यहाँ पर अगर हम रख के देखते हैं तो देखे देखो यहाँ पर इस तरीके से तो भी ट्रायंगल वैसी की वैसी बनी रहती है जैसे पहले थी। ठीक है, ट्रायंगल कंप्लीट हो जाती है अगर मैं इसमें बीच में से ऐसे प्लेस करती हूँ यहाँ पर ऐसे बीच में से, ठीक है, और एक यहाँ पर इस वर्टेक्स में से ये ये वाला वर्टेक्स है, ठीक है, अगर हम इसको इस तरीके से, ठीक है, यहाँ देखिए इस तरीके से, तो भी आपकी ट्रायंगल क्या होती है, मैं इस साइड का मिड पॉइंट लूँगी और उसको बीच में से ऐसे करूँगी तो भी ट्रायंगल सेम वैसी ही बनी रहती है। तो इसमें थ्री लाइंस ऑफ Symmetry आएंगी। यहाँ पर इसमें आप इसमें लिखना वन लाइन ऑफ Symmetry और इसमें three lines of Symmetry, three lines of Symmetry, ठीक है, और ड्रॉ भी करके दिखा देना। तो यहाँ पर वन तो यहाँ से आएगी, ठीक है, वन यहाँ, सेकंड वाली आपकी यहाँ से आ जाएगी इस तरीके से, और थर्ड वाली आपकी यहाँ से आ जाएगी। जैसे आपकी इक्विलेटरल ट्रायंगल में बनती थी सेम वही है। ठीक है, नेक्स्ट है आपके पास ये आपका फोर्थ सिंबल है। आपका यहाँ पर स्टॉप लिखा हुआ है, तो ये किसको शो करता है, टेम्पोरेरी स्टॉप साइन, कि आपको वहाँ पर स्टॉप करना है। ठीक है, ये इसका सिंबल है। तो अब आप यहाँ से देखो, अगर आप इसमें मिरर को प्लेस करते हो तो देखो यहाँ पर फिगर के अंदर हेक्सागन के अंदर स्टॉप लिखा हुआ है, तो स्टॉप बना रहना चाहिए। तो अगर मैं बीच में रखती हूँ तो देखो स्टॉप नहीं होता, ये एस टी टी एस बन जाता है, तो गलत है। तो इसमें अगर आप देखोगे, अगर आप ऐसे इस तरीके से यहाँ से ऐसे प्लेस करते हो तो भी आपका स्टॉप पूरा आपको स्टॉप नहीं मिलेगा, कुछ और ही बन जाएगा। कहीं से भी प्लेस करके देख लो आपका सेम वैसा नहीं आएगा। तो इसमें आपके कोई भी लाइन ऑफ Symmetry नहीं आएगी। तो आप यहाँ लिखोगे नो लाइन ऑफ Symmetry. इस वाले क्वेश्चन को आप बुक पर ही कर लेना, क्योंकि इसमें ऐसा, इसको आप कॉपी पर कैसे करोगे, क्योंकि सिंबल जहाँ आपको सिंबल ड्रॉ करने पड़ेंगे, इससे तो अच्छा आप अपना बुक पर ही कर लो। नेक्स्ट है हमारे पास देखो यहाँ पर ये क्या है, पेडिस्टेरियन क्रॉसिंग है, जैसे कि जहाँ पर जो ह्यूमन बीइंग है वो चल सके, ठीक है, वो ये वो वाला सिंबल है। तो अब हम इसमें देखेंगे कि इसमें लाइन ऑफ Symmetry आती है या नहीं। तो ट्रायंगल में हमें पता है कि अपोजिट वर्टेक्स से अगर हम मिलाते हैं तो लाइन ऑफ Symmetry आएगी। अब आप यहाँ पर इसमें ध्यान से देखो कि एक यहाँ पर एक पर्सन बना रखा है जो आपका लेफ्ट की तरफ मूव कर रहा है, है ना, कहाँ जा रहा है वो, यहाँ ये रास्ते पे से चल के लेफ्ट की तरफ मूव कर रहा है, इसका फेस लेफ्ट की तरफ है। लेकिन अगर मैं यहाँ बीच में से रखती हूँ तो आप यहाँ से देखो, ये तो एक ऐसा पर्सन बन जाता है जो हमारी तरफ देख रहा है, बिल्कुल सामने, मतलब वो चेंज हो गया सिंबल। अगर मैं यहाँ से इस तरीके से यहाँ पर अपना मिरर प्लेस करती हूँ, यहाँ पर इस तरीके से, ठीक है, यहाँ यहाँ पर, ठीक है, तो भी हमारा सिंबल वैसा नहीं रहता जैसे पहले था। अगर ऐसे प्लेस करती हूँ तो भी ये कुछ और ही सिंबल बन जाता है, मतलब यहाँ पर इसमें लाइन ऑफ Symmetry नहीं आएगी। तो जो आपका फिफ्थ है इसमें नो लाइन ऑफ Symmetry, ठीक है, तो यहाँ पर इसमें no line of symmetry. Six part है, स्क्वायर बॉक्स है और उसमें बीच में प्लस का सिंबल है। प्लस का सिंबल आपको पता है फर्स्ट एड का सिंबल होता है, तो ये फर्स्ट एड का सिंबल है। अभी आप यहाँ से देखो स्क्वायर में आपकी four, four line of symmetry आती थी, तो अब यहाँ हम इसमें भी चेक करते हैं कि कितने आएंगी। तो यहाँ पर देखो अगर मैं यहाँ बीच में ऐसे प्लेस करती हूँ तो आपका प्लस का सिंबल पूरा वही बना रहता है, वन लाइन ऑफ Symmetry यहाँ से ऐसे वर्टिकली आएगी, ठीक है। और अगर मैं यहाँ पर ऐसे ऐसे पुट करती हूँ तो आप यहाँ से देखो यहाँ पर अब भी आपका सिंबल वही का वही बना रहता है, ठीक है, प्लस तो मतलब दो तो इस तरीके से आ जाएंगी, तो दो मैं ये ड्रॉ कर देती हूँ, वन यहाँ से और वन यहाँ से, ठीक है, टू तो हमारी ये हो गया हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल, ठीक है। और हमें पता था डायगनली भी बनती थी स्क्वायर में, तो हम यहाँ डायगनल पे भी इस पर रख के देखते हैं, ठीक है। मैंने डायगनली ऐसे पुट किया तो देखो आपका वही का वही पूरा स्क्वायर वैसे का वैसे कंप्लीट हो जाता है। तो यहाँ एक इस डायगनल से आएगी और एक आपकी इस डायगनल से, यहाँ से देखिए पूरा कंप्लीट हो जाता है। तो मैं आपको दोबारा से लगा के दिखा देती हूँ, ठीक है।
थोड़ा सा ये इस वजह से है क्योंकि मुझे बुक उठा के आपको पूरा एग्जैक्टली दिखाना पड़ रहा है, ठीक है। अगर आप खुद से करके देखेंगे तो आपको बिल्कुल सेम आपसे अच्छे से हो जाएगा ये। तो यहाँ पर ऐसे डायगनली भी आपकी टू आ जाएंगी, ठीक है। तो इसमें आपकी कितनी आई है, फोर लाइंस ऑफ Symmetry. तो हम यहाँ लिखेंगे फोर लाइंस ऑफ Symmetry. तो ये हो गया आपका Value Based Question हो गया आपका, ठीक है। यहाँ पर मैंने इसमें आपके जो ट्रैफिक सिंबल दिए थे इनके मीनिंग भी बता दिए और लाइन ऑफ Symmetry भी बता दी है। एक बार क्वेश्चन दोबारा से देखो, which of these signs have line of Symmetry. तो इसमें कौन कौन से सिम में आ-, आपकी बनी है, फर्स्ट में नहीं थी, सेकंड में है, थर्ड में है और सिक्स में। तो यहाँ आप यहाँ लिख देना सेकंड, थर्ड एंड सिक्स्थ, ठीक है। और उनकी लाइन ऑफ Symmetry हमने बता रखी है, सेकंड में वन लाइन ऑफ Symmetry है, थर्ड वाले में थ्री लाइन ऑफ Symmetry है और सिक्स्थ में आपकी फोर लाइन ऑफ Symmetry आई थी। Write the number of line of Symmetry for each, वो हमने, uh, लिख दिया है लाइन ऑफ Symmetry जितनी भी हैं। Find out the meaning of each of these signs. अब ये जो स-, uh, साइंस है इनके मीनिंग वो मैंने सबके साथ लिखे हुए हैं। No use of horn, uncontrolled cross road, give way, temporary stop sign, pedestrian crossing and first aid. Why is it is important to obey traffic rule. अब ये क्यों इंपॉर्टेंट है हमारे लिए कि हम जो ट्रैफिक रूल्स, अ, है हम उनको ओबे करें। तो अब आप यहाँ पर देखिए, अगर आप ट्रैफिक रूल्स को ओबे करते हैं, एक तो यहाँ से क्या होगा, एक्सीडेंट्स जो हैं वो हमारे क्या हो जाएंगे, रिड्यूस हो जाएंगे, तो मतलब कम होंगे, रिड्यूस्ड, रिड्यूस रोड एक्सीडेंट्स, ठीक है। और अगर हम ट्रैफिक रूल्स को ओबे करते हैं तो यह हमारा जो, अ, डिसिप्लिन में भी रहेगा, डिसिप्लिन इन ट्रैफिक, ठीक है। तो यहाँ पर आपका Value Based Question हो गया। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें। Thank you so much.